kalyug के 5 ऐसे सत्य जिन्हें भगवान श्री कृष्ण ने पहले ही बता दिया था। महाभारत काल में पांचों पांडवों के मन में kalyug के बारे में जानने की बड़ी इच्छा थी, इसलिए उन्होंने एक बार भगवान श्री कृष्ण से पूछ ही लिया कि हे वासुदेव, kalyug में मनुष्य का जीवन कैसा होगा, मनुष्य के विचार कैसे होंगे और मोक्ष की प्राप्ति कैसे होगी। यह सब सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने पांचों पांडवों से कहा कि मैं तुम्हें इसका सीधा उत्तर तो नहीं दे सकता, लेकिन तुम पांचों भाई जंगल में जाओ और जो कुछ भी वहां दिखे मुझे आकर विस्तार पूर्वक बताना, मैं तुम्हें उसका kalyug में प्रभाव बताऊंगा। यह सब सुनकर पांचों पांडव जंगल में गए और उन्होंने वहां जो देखा वह देखकर वे आश्चर्यचकित रह गए। फिर पांचों पांडव श्री कृष्ण को बताया कि उन्होंने वहां क्या देखा। सबसे पहले युधिष्ठिर ने कहा कि हे वासुदेव, मैंने पहली बार दो सूंड वाला हाथी देखा, ये मेरे लिए बहुत आश्चर्यजनक था। तब श्री कृष्ण कहते हैं कि kalyug में ऐसे लोग राज करेंगे जो दोनों ओर से शोषण करेंगे, कहेंगे कुछ और और करेंगे कुछ और, मन में कुछ और होगा और कर्म कुछ और ही करेंगे। ऐसे ही लोगों का kalyug में राज होगा। उसके बाद अर्जुन ने कहा कि हे वासुदेव, मैंने जो देखा वह तो इससे भी आश्चर्यजनक था। मैंने एक पक्षी देखा जिसके पंख पर वेद लिखे थे, लेकिन वह मांस खा रही थी। तब श्री कृष्ण बताते हैं कि kalyug में ऐसे लोग रहेंगे जो बड़े ज्ञानी कहलाएंगे, वे ज्ञान की चर्चा तो करेंगे लेकिन उनका आचरण राक्षसों जैसा होगा। kalyug के मनुष्य धन और संपत्ति के लोभी होंगे, भले ही उनके पास कितना भी ज्ञान क्यों ना हो। उसके बाद भीम ने कहा कि एक गाय अपने बछड़े को इतना चाटती है कि बछड़ा लहू लोहान हो जाता है। तब श्री कृष्ण कहते हैं कि kalyug में मां के बच्चों की प्रति ममता इतनी बढ़ जाएगी कि उन्हें अपने विकास का अवसर ही नहीं मिलेगा, जिसके कारण मोह माया में पड़कर वे बर्बाद हो जाएंगे। इसके अलावा जब किसी का बेटा घर छोड़कर साधु बनेगा तो हजारों लोग उसके दर्शन करने जाएंगे, लेकिन जब खुद का बेटा साधु बनेगा तो वे रोएंगे कि मेरे बेटे का क्या होगा। kalyug में बच्चों के प्रति ममता इतनी बढ़ जाएगी कि उसे मोहमाया और परिवार में ही बांध के रखेंगे। उसके बाद सहदेव ने कहा कि मैंने 7 कुएं के बीच में एक सूखा कुआं देखा, लेकिन यह कैसे हो सकता है? इस पर श्री कृष्ण कहते हैं कि kalyug में मनुष्य फालतू की चीजों में अपना पैसा बर्बाद कर देंगे, लेकिन वह देखेंगे तक नहीं कि पड़ोस में कोई भूखा मर रहा है। इसके अलावा kalyug में मनुष्य अच्छे अच्छे कपड़े पहनने, खाना खाने और घूमने में अपना सारा पैसा बर्बाद कर देंगे, लेकिन किसी के दो आंसू पोंछने में उनकी कोई रुचि नहीं होगी। इसके बाद नकुल ने कहा कि एक चट्टान सभी पेड़ पौधे को तोड़ रहा था, लेकिन वह एक छोटे से पौधे पर टकराकर रुक जाता है। इस पर श्री कृष्ण कहते हैं कि kalyug में लोगों का जीवन पतन हो जाएगा। ऐसे में हरि नाम का एक छोटा सा शब्द उस पतन को रोक पाएगा। अर्थात kalyug में भी जो मनुष्य धन के लोभ को छोड़कर हरि नाम का जाप करेगा उसे कोई कष्ट नहीं होगा और मृत्यु के बाद उसे मेरी चरणों में जगह मिलेगी। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करके कमेंट में जय श्री हरि अवश्य लिखें।